नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी ठीक होंगे। फटाफट इस सेशन को शेयर कर दीजिएगा। ALP and technician के लिए यह वीडियो जो है ना स्पेशल रूप से बनाई गई है आप लोगों के डिमांड पे। तो डीवी के समय लगने वाले डॉक्यूमेंट के बारे में जो है ना पूरा बताएंगे आपको, और Offer appointment latter जो है ना इसके साथ में कौन कौन से फॉर्म आते हैं और जो है ना इन फॉर्म को जो है ना कैसे कैसे भरना है, क्या करना है, इस पर जो है ना स्पेशल वीडियो आपको जो है ना जल्द ही मिलेंगे। और साथ ही देखिए डीवी के समय लगने वाले दस्तावेज के बारे में जो है ना पूरा जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो भाई बंधु मित्रों में इस सेशन को फटाफट शेयर कर दीजिएगा और शुरू से अंत तक इस वीडियो में बने रहिएगा हमारे साथ। आइए सबसे पहले देखिए डीवी के समय जो है ना लगने वाले डॉक्यूमेंट जो कौन-कौन से आपको जो है ना पहले से बनवा के रखना है। देखिए सबसे पहले जो है ना आपको बनवा के रखना है कैरेक्टर सर्टिफिकेट। कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है ना यह आपको अपने जिला से, जी हाँ जिला से बनवा के पहले से रखना है, ताकि जो है ना रेलवे द्वारा जो फॉर्मेट आपको ये प्रोवाइड किए जाएंगे उसमें जो है ना आपको हस्ताक्षर करवाने होंगे एसडीएम का या तो डीएम का आप करवाएंगे। तो इसके लिए जो है ना वहाँ या तो स्कूल से भी करवाने होते हैं, वो फॉर्मेट पर निर्भर करता है, दो प्रकार के फॉर्मेट होते हैं, इसके बारे में भी बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए कैरेक्टर सर्टिफिकेट पहले से बनवा लीजिए। यदि ओबीसी के छात्र हैं, ओबीसी के कैंडिडेट हैं, तो ध्यान रहे कि ओबीसी का कैंडिडेट जो है ओबीसी वाले सर्टिफिकेट सेंट्रल गवर्नमेंट का जो होता है वो आप बनवा लीजिएगा। ब्लॉक लेवल या आप अनुमंडल लेवल तक का बनवाना चाहते हैं तो बनवा के रख सकते हैं, ब्लॉक लेवल के हालांकि आपका चल जाएगा। और साथ ही देखिए यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे एस सी एस टी वाले जो भी कैंडिडेट हैं वो भी आपका S C S T certificate जो होता है वो बनवा लीजिएगा। रेलवे का फॉर्मेट का इंतजार अभी कीजिए, रेलवे के, के द्वारा जो भी फॉर्मेट दिए जाएंगे उस पर आपको करवाना है। कहीं ना कहीं रेलवे के फॉर्मेट में कुछ चेंजेस जो है ना होते रहते हैं, डेट का इशू रहता है। इससे पहले भी कभी जो है ना कोई वीडियो में जरूर बताए होंगे। तो देखिए सबसे पहले देखिए डॉक्यूमेंट तैयार करने के लिए कितना समय दिया जाता है। तो डॉक्यूमेंट तैयार करने के लिए जो है ना 20 से 30 दिनों का समय दिया जाता है। हालांकि कहीं कहीं जो है ना बीच में देखा जा रहा है कि एक महीने का जो समय दिया जा रहा है, इसी बीच में मेडिकल भी कराए जा रहे हैं। आपको पता होगा नागपुर डिवीजन और जो है ये रायपुर डिवीजन में Offer appointment latter भेज दिया तैयार करने के लिए, दो तीन दिन के अंदर बुला लिया मेडिकल कराने के लिए। मेडिकल कराने में तीन चार पाँच दिन इधर कंप्लीट कराने में लगा दिया, तो फिर आपका एक ही महीना का समय दिया गया है, उसी के अंदर उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होना है। तो ऐसा देखिए ऐसे सब केसेस से जो है टेंशन मत लीजिए, जैसे भी डिवीजन करा रही है तो कराने दीजिए, आप सक्षम रहिए कि आपको जॉब मिल रही है। इतना करने के बाद भी तीन साल तक परिश्रम किए हैं आप लोग, अब बार बार जो है यहाँ पे वहाँ पे प्रोटेस्ट वगैरह सब हुआ है। आप देखिए यहाँ पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट जो है ना वहाँ पे डीवी के लिए तैयार करने होते हैं। सबसे पहले जान लीजिए अटेस्टेशन फॉर्म होता है जो कि हमारे हाथ में है, अभी आपको एक एक करके दिखाएंगे, सारे फॉर्म हमारे पास अवेलेबल हैं। इसको भरने का तरीका भी जो है ना आने वाले वीडियो में जो है ना मिलेंगे आपको देखने को। तो आइडेंटिटी सर्टिफिकेट एक होता है, ये भी आपको बनवाने होते हैं, ये भी फॉर्मेट मिलता है। अटेस्टेशन फॉर्म जो है ना दो से तीन पेज का होता है, जी हाँ दो से तीन पेज का होता है। आइडेंटिटी सर्टिफिकेट जो होता है ये एक पेज का होता है, जिसमें गजेटेड ऑफिसर का जो है ना सिग्नेचर होता है। आगे देखिए बात कर लेते हैं तीन नंबर में कैरेक्टर सर्टिफिकेट का जो है ना इशू है। कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है ना एक पेज में ए फोर साइज में दिए जाते हैं, ऊपर में जो है ना आपको लास्ट स्टडी जहां से आप जो है ना लास्ट पढ़ाई करके निकले हैं वहां से कराना होता है प्रिंसिपल से, और साथ ही जो है ना नीचे वाले ऑप्शन में जो दिया रहता है वो आपका फर्स्ट मजिस्ट्रेट से करवाने होते हैं। हालांकि कहीं कहीं और जो है ना ये चेंजेज भी होते हैं, ये तो एक पेज वाला बात कर लिया कैरेक्टर, कहीं कहीं दो पेज वाला कैरेक्टर सर्टिफिकेट दिए जाते हैं बनवाने के लिए, तो इसमें है वो भी दिखाएंगे आपको। तो दो पेज वाले में क्या रहता है कि आपको जो है ना वो कॉलेज से नहीं करवाना होता है, जी हाँ कॉलेज से वो उसमें नहीं करवाना होता है, फर्स्ट मजिस्ट्रेट से ही करवाने होते हैं, चाहे एक ही मजिस्ट्रेट से दो दो, दो, दो फॉर्मेट में करवा लीजिए या तो दूसरे से भी आप करवा सकते हैं। आगे देखिए तीन नंबर बात कर लेते हैं, कैरेक्टर तो हो गया, पहला आइडेंटिटी सर्टिफिकेट, आइडेंटिटी सर्टिफिकेट के बारे में बता चुके हैं, अटेस्टेशन फॉर्म के बारे में भी बता चुके हैं। अटेस्टेशन फॉर्म जो है, identity certificate format, character certificate format, ये रेलवे के द्वारा जो है ना आपको ऑफर appointment latter के साथ में अटैच करके भेजा जाएगा, इनक्लोज करके। आगे देखिए बात कर लेते हैं यहाँ पे ओबीसी या एससी एसटी जो है ना ये फॉर्मेट का क्या इशू है। तो ओबीसी का जो है ना वैलिडिटी सेंट्रल का जो माना जाता है, हालांकि कहीं कहीं एक वर्ष भी देखिएगा, हालांकि मैं ये उतना तो क्लियर नहीं है, लेकिन तीन वर्ष होता है, सेंट्रल का तीन वर्ष होता है। तो आप पहले भी आप कहीं से जानते होंगे सेंट्रल का ओबीसी जो होता है तीन वर्ष का होता है, तीन वर्ष हम लोग का बीत चुका है। हालांकि जो है ना हम लोग को दोबारा जो है ना ओबीसी रेलवे फॉर्मेट पे बनवा के देना होगा। इससे पहले आपका निर्गत किया हुआ रहेगा, जी हाँ निर्गत किया हुआ रहेगा पहले से, तब ना आपका रेलवे वाला फॉर्मेट पे वो लोग अधिकारी वहां पे करेंगे जी ब्लॉक पे। तो इससे पहले आप ओबीसी जो है ना बनवा लीजिएगा, जो कैंडिडेट नहीं बनवा पाए सेंट्रल वाला ओबीसी तो पहले से आप बनवा के रख लीजिएगा। एससी एसटी वाले में भी वही केसेस है, आप पहले से जो है ना आप बनवा के रख सकते हैं सेंट्रल वाला। और साथ ही देखिए यहाँ पे बात करना चाहेंगे सर्विस बॉन्ड। सर्विस बॉन्ड जो है ना ये आपका सिक्योरिटी कौन लेता है, दो विटनेस कौन होगा, तो इसके बारे में भी जो है ना भरने का तरीका बताएंगे। तो ये आपका सर्विस बॉन्ड वाला भी जो है पेपर आपको तैयार करने होते हैं, नॉन जुडिशियल वाला स्टाम्प पेपर पे या तो एडेसिव स्टाम्प पेपर पे, तो वो भी क्लियर रूप से भर के बताएंगे और कंप्यूटर स्क्रीन पे बताएंगे, टेंशन नहीं लेना है, जल्दी वो वीडियो आ जाएगा। आप लोग का डिमांड यदि तेज रहेगा तो तेजी तेजी से लाएंगे। आगे देखिए छठा नंबर है डिक्लेरेशन फॉर्म वगैरह सब आपको दिए जाएंगे, चार पांच, जैसे बैंक डिटेल हो गया, फैमिली का डिटेल हो गया, जैसे कि फैमिली आपको विवरण आपको देने होंगे, आपके फैमिली में कौन कौन है, माता का नाम, पिता का नाम क्लियर रूप से, साथ ही भाई का और बहन का। इसमें भी केसेस क्या होता है कि जिनका शादी हो गया उनका नाम डालना होता है या नहीं होता, वो फॉर्म में बात करेंगे किनका डालना होता है किनका नहीं डालना होता है। रेलवे एम्प्लॉय वगैरह सबसे जो है ना एक दो रेलवे एम्प्लॉय होना चाहिए, कहीं कहीं डिक्लेरेशन ये वाला लिया जाता है, कहीं कहीं जॉनल रेलवे में नहीं लिया जाता है, तो इस पर भी बात करेंगे। और बैंक डिटेल कहीं कहीं आपका पहले ले लिया जाएगा या आपका डीवी के समय जो है ना वहाँ पे बहुत सारे बैंक वाले आपका गोर पकड़ेंगे कि भाई साहब मेरे में खाता खुला लीजिए, मेरे में खाता खुला लीजिए, मेरे में ये सब फैसिलिटी है, एटीएम कार्ड फ्री मिलेंगे, ट्रांजैक्शन इतने फ्री मिलेंगे, सैलरी अकाउंट खुला लीजिए या जो भी है, या सेविंग अकाउंट खुला लीजिए वहाँ पे। तो कुछ कुछ जगह जो है ना पहले ही आपका बैंक अकाउंट डिटेल मांगे जाते हैं। तो उम्मीद करते हैं बैंक डिटेल में जो है ना कहीं कहीं लिखा रहता है कि आपका सेविंग अकाउंट कहीं भी भारत में किसी भी शाखा का है आपका चल जाएगा। कहीं कहीं क्या कहता है कि सीबीएस वाला चल सकता है कि कोर बैंकिंग वाला सर्विस वाला जो है वो वाला चलेगा, जिसमें 10 डिजिट से ऊपर बैंक का खाता नंबर रहता है, जैसे कि ग्यारह बारह, जैसे कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का 10 ही डिजिट का होता है, ये वहाँ पे नहीं चलेगा। और 10 डिजिट इलेवन डिजिट का बात कर लेते हैं एस बी का होता है तो वो आपका चल जाएगा। पंद्रह डिजिट में जैसे कि आप ले लीजिएगा पीएनबी या और सब बैंक है वो सबका चल जाएगा। खैर इन सब चीज़ों को छोड़ के चलिए, या आप ये रखिए कि सीबीएस वाला अकाउंट रहना चाहिए। एसबीआई में अकाउंट खुला लीजिएगा, सैलरी के लिए बहुत अच्छा रहता है, या पंजाब नेशनल बैंक में आप खुलवा सकते हैं, जिससे आपका ज़्यादातर हेम छेम हो, ट्रांजैक्शन से रिलेटेड कोई भी इशू हो तो आपका वहाँ पे सोल्यूशन जल्द से जल्द बैंक में हो जाए। ऐसा नहीं कि आपका जहाँ पे रहते हैं वहाँ से नहीं, आपका घर के बगल में भी बैंक है ना, वहाँ पर भी खुलवा के आप दे सकते हैं। पहले ये सब करा लीजिए। और चेक चेक भी मांगे जाते हैं, कैंसिल चेक कहीं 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 नहीं भी मांगे जाते हैं। तो हालांकि यदि नया अकाउंट खुलवा रहे तो चेक के लिए अप्लाई फटाफट कर दीजिएगा, जल्द ही वो आपका चेक भी आ जाएगा, वो भी मांगे तो चल जाएगा। और पासबुक का छाया प्रति आपको लगाने होते हैं। आगे देखिए बात कर लेते हैं डिक्लेरेशन वगैरह सब में जो है ना, ये तो कंप्लीट हो गया। और रेलवे एम्प्लॉय का जो हस्ताक्षर मांगा जाता है, कोई भी रेलवे एम्प्लॉय है आपसे ज़्यादा का, जैसे कि आपका ग्रेड पे उन्नीस सौ है या वो दूसरे का ग्रेड पे ज़्यादा का चौबीस सौ ग्रेड पे वाला है, बयालीस सौ ग्रेड पे वाला, उससे करवाना होता है। खैर ये सब चीज़ देख लीजिए, किस जोन का कैसा आता है वो उस पर डिपेंड करता है। आधार कार्ड का कॉपी, जी हाँ आधार कार्ड का कॉपी जो है ना चार पाँच छः जो मांगते हैं आप दस करा के रख लीजिएगा, जी हाँ दस करा के रख लीजिएगा। और पैन कार्ड का कॉपी भी दस करा के रख लीजिएगा। और पासपोर्ट साइज फोटो कहीं कहीं दस मांगे जा रहे हैं, कहीं कहीं रंगीन, कहीं कहीं व्हाइट बैकग्राउंड बोले जा रहे हैं, कहीं कहीं मेडिकल के लिए पाँच छः मांगे जा रहे हैं, कहीं कहीं स्टाम्प साइज भी फोटो कुछ मांगे जा रहे हैं। तो आपको ये करना है कि पासपोर्ट साइज फोटो जो है ना लाइट लाइट बैकग्राउंड में लेना है, ऐसा नहीं कि व्हाइट होना चाहिए, लाइट बैकग्राउंड जिसमें आपका कान जो है ना स्पष्ट रूप से दिखना चाहिए। जिस फोटो में कान दोनों स्पष्ट रूप से दिख गया ना, वो फोटो जो है ना सीधा माना जाता है और बिल्कुल आ, सही माना जाता है, उसमें चेहरा जो है ना फ्रेश आपको दिखेगा, ये आप गौर करके देखिएगा। तो ये आपका जो है ना पासपोर्ट साइज फोटो कम से कम बीस बना लीजिएगा। और स्टाम्प साइज फोटो कहीं कहीं लिए जाते हैं, कहीं नहीं लिए जाते हैं। यदि आप नहीं बनवा पाए हैं तो नवीनतम फोटो जो नया फोटो है आप बनवा सकते हैं। नया फोटो जैसे भी है, टाई लगा के या जैसे भी हो, विदाउट ग्लास, चश्मा नहीं लगाना है, ध्यान रहे विदाउट चश्मा का चश्मा नहीं लगाना है, ऐसे ही आपको बनवाने हैं। तो आपको 20 फोटो वो बनवा लेने हैं, 6 जो है ना स्टाम्प साइज का फोटो आपको बनवा लेने हैं। हालांकि अटेस्टेशन फॉर्म में कभी कभी स्टाम्प साइज का ही फोटो का ऑप्शन दिया जाता है, छोटा जैसा फोटो, वो आपको वो चिपकाने होंगे। तो ये आपका क्लियर हो चुका है क्या क्या जो है ना आपको वहाँ पर लेके जाने हैं। और साथ ही एक मेन चीज़ तो छुटिए गया है जिस पर आपको जॉब लगा है, योग्यता, योग्यता तो साबित कीजिएगा तब ना। एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो होता है आपका, वो आप सर्टिफिकेट वगैरह सबको लेके जाना है। तो जो I T I किए हैं या आप कोई इंटरमीडिएट मैट्रिक ये सब किए हैं, ग्रेजुएशन जो किए हैं या साथ ही डिग्री डिप्लोमा जो भी है, तो सभी सेमेस्टर का मार्कशीट, इंटर में सभी सेमेस्टर नहीं होता है, एक ही एक ही होता है, तो एक ही मार्कशीट लेके जाइएगा। और मैट्रिक में एक ही मार्कशीट होता है तो वो लेके जाइएगा। हाँ, लेकिन मैट्रिक इंटर का जो भी आपका मूल प्रमाण पत्र ओरिजिनल सर्टिफिकेट जो होता है ना, वो आपको ले जाना है, वो आपको लेके ही जाना है। जितने भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट नहीं आपको लेके जाना है, ऐसा नहीं कि घर पे छोड़ देना है, नहीं तो फिर आपको वहाँ पे जो है ना बाधाएं आएगी। जी हाँ, बाधाएं आएगी, फिर आपका ट्रेनिंग जो है ना फिर लेट कर दिया जाएगा, आपको रोक दिया जाएगा, होल्ड कर दिया जाएगा। इन सब चीज़ों से दूर रहिए, सभी चीज़ को जो है ना आपको लेके जाने हैं। और साथ ही देखिए माता पिता का आधार कार्ड का कॉपी लगता है क्या, कहीं कहीं मांगे भी जाते हैं, लेके जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं है, माता पिता का साथ में ले जा सकते हैं आधार कार्ड का कॉपी। तो ये आपका जो है जैसे कि डिग्री कोई किए हैं, डिप्लोमा किए हैं या आईटीआई किए हैं, सभी सेमेस्टर का मार्कशीट आपको लेके जाने हैं। और जो आपको मेन सर्टिफिकेट जो दिया गया होगा, ओरिजिनल सर्टिफिकेट जो कहा जाता है, मूल प्रमाण पत्र जो होता है, बाद में जो आता है कुछ दिनों के बाद, वो आपको लेके जाना ही जाना है, भूलना नहीं है। जी हाँ, भूलना नहीं है। ये कंप्लीट रूप से हो गया। एक और प्रश्न आप सभी का उठता है कि जिनका कॉलेज बंद हो चुका है उनका क्या होगा। जिनका कॉलेज बंद हो चुका है मैं उनको बताना चाहूंगा स्पेशली, तो आपका कॉलेज जो बंद हो गया है तो आपका काम नहीं बंद हुआ है, वो कैंडिडेट या स्टूडेंट का काम बंद नहीं होता है, उनका काम यूनिवर्सिटी के पास चले जाता है और यूनिवर्सिटी जो कॉलेज को डिप्यूट उस पर करेंगे कि हाँ इन कॉलेज का काम जो है ना, जितने भी स्टूडेंट आएंगे आप ही कीजिएगा, वो कॉलेज का जो है ना विवरण वो आपको यूनिवर्सिटी ही बता देंगे कि इस कॉलेज में आपका काम होना है, वहाँ से ही प्रिंसिपल से आप जाके करवा सकते हैं। ये सब चीज़ों जो है ना इग्नोर करते हुए चलिएगा, ये बड़ी बात नहीं है। लास्ट स्टडी जो किए हैं, ये भी एक कन्फ्यूजन रहता है कैंडिडेट में कि हम आईटीआई से लिए हुए हैं यहाँ पे और साथ ही जो है ना मेरा यहाँ पे जो भी क्लियर होना है डीवी के टाइम जो आरआरबी में दिए थे, आईटीआई का दिए थे, मेरा डिप्लोमा हो चुका है, या अन्य जो है ना इतना दरमियान दो तीन साल के अंदर कोई डिग्री हम कर लिए हैं या सर्टिफिकेट वगैरह सब कोर्स कर लिए हैं, तो क्या उनको हम वहाँ पे शो करा सकते हैं? बिल्कुल करा सकते हैं और लास्ट स्टडी आपका वही माना जाएगा और वहाँ पे डाल सकते हैं। और पंद्रह वर्ष के बाद जो भी डिग्री किए हैं या डिप्लोमा किए हैं या जो भी सर्टिफिकेट कोर्स किए हैं वो उसका विवरण कहीं कहीं मांगा जाता है, कहीं इक्कीस वर्ष के बाद का मांगा जाता है। खैर अटेस्टेशन फॉर्म में वो सब चीज़ें जो है ना एक एक करके क्लियर करेंगे, उसमें कहाँ पे प्रॉब्लम होना है, कहाँ पे प्रॉब्लम आपका नहीं होगा, कौन से पेन से भरना है और साथ ही कैरेक्टर कहाँ से बनवाना है, किन से सिग्नेचर कराना है, आइडेंटिटी सर्टिफिकेट कहाँ से सिग्नेचर करवाना है, किससे करवाना है, विटनेस कौन होगा और साथ ही जो है ना सिक्योरिटी कौन ले सकता है, पूरा विवरण के साथ जो है ना वीडियो आपको लगातार इस चैनल पे मिलते रहेंगे। आगे देखिए थोड़ा सा यहाँ पे क्या था, सर्विस बॉन्ड के बारे में बता चुके हैं, फैमिली विवरण वगैरह सब बता चुके हैं और 10 से 20 पासपोर्ट साइज फोटो कहीं कहीं मांगा जाता है, स्टाम्प साइज के बारे में बात कर चुके हैं। एनओसी, जी हाँ एनओसी का एक मैटर रह गया है। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट ये आपको जो है ना प्रदान करने होते हैं यदि आप इससे पहले पूर्व में कहीं जॉब कर रहे हैं, छोड़े नहीं हैं या छोड़ दिए हैं, इसका विवरण भी आपको अटेस्टेशन फॉर्म में विवरण देना पड़ता है और एनओसी वहां से लेके आना होगा, चाहे रेलवे डिपार्टमेंट में काम करते हैं या एसएससी डिपार्टमेंट या अन्य आप स्टेट गवर्नमेंट का कोई भी डिपार्टमेंट में आप काम करते हैं, वहां से एनओसी आपको लेके यहाँ पे देना होगा। यदि आप नहीं बताते हैं, बाद में पकड़ाए जाते हैं तो हो सकता है कि टर्मिनेटेड कर दे, तो इन सब चीज़ों से बच के रहिएगा। और साथ ही सभी विवरण को आपको जो है ना वहाँ पर स्वच्छ रूप से जो अटेस्टेशन फॉर्म होता है उसमें आपको डालना है और भरना है। एक बात यहाँ पे रह गया था, अदर डिक्लेरेशन फॉर्म वगैरह सब बता दिए, पास बैंक पासबुक बता दिए और पैन कार्ड और आधार कार्ड वगैरह सब बारे, बारे में बता दिए। एनपीएस फॉर्म, एनपीएस फॉर्म जो है ना ये नेशनल पेंशन स्कीम जो होता है, इसके तहत में ये जो फॉर्म आप लोग को जो भरना है इसका फॉर्मेट हो सकता है कि ऑफर appointment latter में ही भेजे जाते हैं या कभी कभी नहीं भेजे जाते, डिवीजन में जो है ना वो प्रोवाइड किए जाएंगे, वहाँ ही भर के जो है ना सबमिट कर देना है। उम्मीद करते हैं आपके जितने भी प्रश्न बनते हैं यहाँ पे डीवी को लेकर सभी प्रश्न जो है ना कंप्लीट रूप से क्लियर हो गए होंगे और साथ ही जो है ना कंफ्यूजन भी दूर हो गए होंगे। यदि अभी भी कोई कंफ्यूजन है ना तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बच गया ये फॉर्म दिखाना किस किस टाइप का फॉर्म कैसा होता है तो अभी आपको दिखाने वाले हैं, तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा। थोड़ा सा एक मिनट का ब्रेक लेता हूँ।
Audio Jungle. Audio Jungle.
आइए सबसे पहले देखिए ये अटेस्टेशन फॉर्म है। ये अटेस्टेशन फॉर्म है, जितने भी फॉर्म यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं ना सभी फॉर्म जो है टेलीग्राम चैनल पे डाल देंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं एक एक करके, ठीक है, एक एक करके देख लीजिएगा। और टेलीग्राम का लिंक कहाँ पे है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो है ना लिंक मिल जाएगा, दो चार लाइन लिखा होगा उसके नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, उसे ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से जो है ना ये आप प्राप्त कर लीजिएगा। बिल्कुल हिंदी में मिलेगा, जी हाँ हिंदी में भरने को मिलेगा और अंग्रेजी वाला में भी जो है ना सेम रहता है। आप हिंदी जानते हैं तो हिंदी वाले को भी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होना, हिंदी भाषी वाले को। तो ये आपका ये जो होता है अटेस्टेशन फॉर्म जो होता है ये तीन प्रति में होता है, जी हाँ ये तीन प्रति में होता है, कहीं कहीं आपका चार प्रति में चले जाता है, इसलिए कि ये जो है ना हम प्रिंट निकाले हुए हैं, जी हाँ ये प्रिंट निकाले हुए हैं ए फोर साइज वाले पेपर में, और रेलवे के द्वारा जो ये दिए जाते हैं ना वो थोड़ा सा अच्छा नॉर्मल पेपर रहता है, अच्छा तो नहीं, इससे अच्छा तो नहीं है, लेकिन जॉब के मैटर में तो अच्छा है ना जी, अटेस्टेशन फॉर्म आपको मिल रहा है। तो अटेस्टेशन फॉर्म को सावधानी पूर्वक दो चार कॉपी आप प्रिंट करा लीजिएगा, यानी कि उसका जो है क्या करना है, जीरोक्स कॉपी करा के उसमें जो है ना आपको रिहल सेल करना है, कैसे भरना है, गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि एक बार फॉर्म आप गलत भर के जाइएगा तो फिर आपको डांट खाइएगा, वहां पे मिलेगा डांट खाइएगा और उसमें सिग्नेचर वगैरह सब जो करवा के जाना है फिर आपको वापस लौटा देगा, ये तो ध्यान रखिएगा। आगे देखिए अटेस्टेशन फॉर्म के बारे में बता दिए हैं, चलिए हटा देते हैं अटेस्टेशन फॉर्म। एक देखिए कैरेक्टर सर्टिफिकेट का फॉर्मेट, ठीक है, ये रहा कैरेक्टर सर्टिफिकेट का फॉर्मेट भाई साहब, देख लीजिए ध्यान से। ऊपर वाले भाग में कॉलेज से करवाना होता है और साथ ही नीचे वाले भाग में जो है ये करवाना होता है फर्स्ट मजिस्ट्रेट से या डीएम से या तो जो है ना एसडीएम से करवाना होता है। ये भी कैरेक्टर सर्टिफिकेट है और इसके बारे में भी जो है ना वीडियो में पहले ही बता चुके हैं। कभी कभी क्या होता है कि दो प्रकार के फॉर्मेट होते हैं, चलिए इसे हटा देते हैं। आइए जानते हैं घोषणा पत्र, कभी कभी घोषणा पत्र लिए जाएंगे, इसमें जो है ना घोषणा पत्र में ये लिखा रहता है कि दो कर्मचारी से जो है ना आपको सिग्नेचर कराने हैं, जी हाँ दो रेलवे का कर्मचारी होना चाहिए और साथ ही जो है ना यहाँ पे गवाह के नाम पे और क्या पद है, स्टेशन कहाँ पे कार्यरत हैं और हस्ताक्षर उससे जो है ना कराया जाना है। इसके साथ में जो है आगे देखिए पारिवारिक विवरण ये वगैरह सब क्लियर हो जाएगा। कर्मचारी का नाम और परिवार घोषणा पत्र देख लीजिए, कहीं कहीं डिवीजन में ये दिए जाएंगे, कहीं कहीं नहीं दिए जाएंगे। इसमें पूरा परिवार का विवरण देना होता है, पिता का, माता का नाम, भाई का, बहन का, सबका नाम इसमें देना होता है, जन्मतिथि देना होता है और साथ ही जो है ना आधार नंबर भी कभी कभी मांगे जाते हैं, कहीं कहीं या नहीं मांगे जाते हैं। खैर ये फॉर्म कभी कभी किसी डिवीजन में मांगे जाते हैं, किसी में नहीं मांगे जाते हैं, इसे इग्नोर करते हुए अभी चलिएगा। आपके ऑफर appointment latter में क्या आता है उस पर वो निर्भर करता है।
आगे देखिए बैंक से वेतन भुगतान के संबंध के लिए जो है ना ये एक डिक्लेरेशन फॉर्म रहता है, जिसमें ये क्लियर रूप से लिखा हुआ है कि आपका जो है ना सीबीएस वाला बैंक, यहाँ पे लिखा हुआ है कि बैंक खाता नॉन कोर बैंकिंग ब्रांच का होना चाहिए जो है ग्यारह से पंद्रह डिजिट का होता है, तो इसमें लिखा हुआ है। और आपका जो है यहाँ पे सिग्नेचर होगा, बैंक का नाम, स्थान, खाता नंबर, दिनांक, ये सब जो है ना डालने होंगे। भुगतान आपको इसी में किया जाएगा जो भी होगा। आगे देखिए यहाँ पे कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है ना वो तो फॉर्मेट देख लिए, एक और कैरेक्टर सर्टिफिकेट का आपको फॉर्मेट देखना है। ये देखिए दो पेज में, जी हाँ, एक पेज तो ये हो गया, ध्यान से देखिएगा, एक पेज ये हो गया, इसमें जो है ना क्या है फॉर्मेट ए हो गया और साथ ही जो है ना इसके साथ में एक फॉर्मेट बी दिया जाता है। दोनों में आपको करा, कराने होते हैं। इसमें आपको कॉलेज दौड़ने का कोई ज़रूरत नहीं पड़ता है। हालांकि आपका जोनल रेलवे में किस तरह के जो है ना फॉर्मेट लागू हैं वो उस पर निर्भर करता है, या सिंगल वाला है जिसमें कॉलेज से करवाने होते हैं और साथ ही एसडीएम से कराने होते हैं, या तो जो है ना ये डायरेक्ट एसडीएम से ही कराने होते हैं, दो दो पेज में रहता है। ये देख लीजिएगा, जैसा आएगा उस पर वो निर्भर करता है, ये देख लीजिए। आगे देखिए यहाँ पे बात कर लेते हैं नोटरी से शपथ पत्र जो बनवाना होता है, कहीं कहीं अलग से भी शपथ पत्र मांगने होते हैं सौ रुपये का नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर पे, तो ये भी आपको बनवा के देने होंगे, कहीं कहीं नहीं मांगते हैं। वो आपका क्या आता है ऑफर appointment latter में उस पर निर्भर करता है। चलिए इसे भी हटा देते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे ये तो अंग्रेजी में, वो तो हिंदी में था फॉर्मेट, एक ही बात है, हिंदी अंग्रेजी दोनों में फॉर्मेट ये चलेगा। आप देखिए बॉन्ड ऑफ ये क्या है, अच्छा हाँ, ये आपका ये बॉन्ड जो बनेगा ना, श्योरिटी बॉन्ड जो होता है, जिसे आप इंडिमेनिटी बॉन्ड बोलते हैं, ये आपका बनना है। ये आपका कितना पेज में रहता है, ये बॉन्ड दो पेज में रहता है। इससे जो है ना पहला पेज को एडेसिव या नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर जो होता है उस पर जो है ना आपको करवाने होते हैं, टाइप करवाने होते हैं। नीचे वाला पेज जो है ना ये आपका ए फोर साइज वाले में ही जो है ना ये आपका अटैच रहेगा और नोटरी से नोटरेट करा के, और साथ ही जो भी यहाँ पे श्योरिटी आपका लेगा आपसे ज़्यादा ग्रेड पे का, या चाहे हेडमास्टर हो या आपके अंकल कोई भी लगते हैं, जो कि आपका श्योरिटी ले सकता है, क्या कौन से ऑफिस में काम करते हैं वही श्योरिटी ले सकता है, ठीक है, ये ध्यान रहे। उसके साथ में दो गवाह का सिग्नेचर होता है, जो आपका गार्जियन के रूप में आप अपने पिताजी का भी वहाँ पे दे सकते हैं, आप अपने अंकल का भी दे सकते हैं, दो आपको गवाह के रूप में, जो कि श्योरिटी ये लेगा कि ट्रेनिंग के दरमियान यदि आप छोड़ के जाते हैं जॉब को तो उसका पैसा आपको जो है ना साढ़े बारह परसेंट चार्ज लगा के या ट्रेनिंग पीरियड में जो भी पैसे मिले हैं सभी को आपको वापस करने होते हैं, रिफंड करने होते हैं। इसीलिए श्योरिटी बॉन्ड जो है ना ये बनवाए जाते हैं। ये क्लियर रूप से समझ में आ गया। ये कैसे भरना है, टेंशन नहीं लेना है, इस पर वीडियो लाएंगे। आप देखिए ये फॉर्मेट है ओबीसी का। ओबीसी का फॉर्मेट में कभी-कभी यहाँ पे डेट में कुछ जो है ना चेंजेज होते रहता है। ये देखिए 2004 का है, कहीं 2007 देखते होंगे लिखा हुआ, कभी 2011, 2012, 2017 वाला जो है ना आप जरूर यूज किए होंगे। देखिएगा आपके पास ओबीसी पहले से निर्गत जो करवाए रेलवे फॉर्मेट पे, यहाँ पे 2017 लिखा होगा, गौर से देखिएगा ओबीसी वाले तो 2017 अभी चल रहा है, 2000 आपका इक्कीस। कुछ चेंजेज जो होता है ना हर साल कुछ ना कुछ चेंजेज जो होता है उसमें बदलते रहता है। चेंजेज नहीं हुआ होगा पुराने वाले फॉर्मेट चलेंगे तो अभी आपको बनवाना नहीं है ना, तो आपका व्यर्थ टाइम हो जाएगा, व्यर्थ नहीं करना है इन सब चीज़ों में टाइम। हालांकि आपको ओबीसी सेंटर वाला पहले से बनवा के रखना है ताकि इस फॉर्मेट पे जो है ना करवाने में आपको वहां पे प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए इसे हटा देते हैं। आगे देखिए यहाँ पे क्या है, हाँ, एस सी एस टी से जो होता है वो उसके लिए ये फॉर्मेट है। तो ये फॉर्मेट पहले से भी इसमें कोई चेंजेज उंजेज नहीं है, तो उन्नीस सौ बिरानवे से ही चलता आ रहा है, तो इसमें आप करवा सकते हैं। और साथ ही देखिए यहाँ पे इनका दो पेज में होता है, तो ये दो पेज में हो गया। और आइडेंटिटी सर्टिफिकेट वाला जो है ना आपको दिखा ही चुके हैं। उम्मीद करते हैं यहाँ पे पूरा पेपर आपको दिखा चुके हैं, जितने भी पेपर आपको दिखाए हैं सभी का जो है ना आपको यहाँ पे पूरा एक एक करके वीडियो जो है ना प्ले बना, बना देंगे एल पी टेक्नीशियन का ज्वाइनिंग को लेकर, और साथ ही आपको वहाँ पर वीडियो बैक टू बैक मिलते रहेंगे। उम्मीद करते हैं अब आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहा होगा। फिर भी यदि कंफ्यूजन है ना आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ जो है पुनः मुलाकात होगी। यदि ये इन्फॉर्मेशन आप सभी को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों भाई बंधुओं मित्रों में शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।
Audio Jungle.